नमस्कार दोस्तों, competition Community के मेंस प्रोग्राम में आपका स्वागत है और भारत का भूगोल विषय लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। भारत के भूगोल विषय के इस सीरीज में हमने भारत के भौतिक विभाजन की कहानी शुरू कर दी थी। हमने फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडियन जब देखना शुरू किया तो सबसे पहले हमने उत्तर पर्वतीय क्षेत्र पर चर्चा शुरू की। उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों को हमने तीन हिस्सों पर बांटा था, ट्रांस हिमालय, हिमालय और उत्तर पूर्वी पहाड़ी। सबसे पहले हमने हिमालय को प्राथमिकता दी, वो इसलिए क्योंकि अगर ट्रांस हिमालय पढ़ना हुआ या उत्तर पूर्वी पहाड़ी भी पढ़ना हुआ तो उसके लिए हिमालय के कंसेप्ट्स हमारे क्लियर होने चाहिए। जब हमने हिमालय को पढ़ना शुरू किया तब हमने कुछ आधारों पे इसे बांट दिया था। सबसे पहले हमने हिमालय की विशेषता देखी, एक प्रश्न का सहारा लिया और उस प्रश्न के सहारे हमने उस विशेषताओं को कवर किया। उसके बाद हमने हिमालय की उत्पत्ति एवं विकास की चर्चा शुरू की और उसके बाद हम हिमालय के वर्गीकरण पर चर्चा किए थे। हिमालय के वर्गीकरण पर चर्चा जब हमने किया तब हमने उत्तर से दक्षिण वर्ग को देखा था, अभी पश्चिम से पूर्व वर्ग हमने नहीं देखा है। तो हमने जब उत्तर से दक्षिण के वर्गीकरण पर जब हिमालय की चर्चा की तो हमने देखा कि ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक पर्वतमालाओं में हमने इसे विभाजित कर दिया था। और हमने ये जानकारी इकट्ठा की कि हिमालय समांतर फैली हुई पर्वत श्रृंखलाओं की कहानी है, एक पैरेलल माउंटेन सीरीज है। पैरेलल माउंटेन सीरीज कहने का अर्थ क्या है कि जब हम ग्रेटर हिमालय या बृहद हिमालय को देखते हैं तो उसकी एक रेखा बनती है सबसे उत्तरी भाग में, उसके दक्षिण पर इसी के समांतर एक और पर्वतों की रेखा बनती है जिसे हमने लघु हिमालय कहा, और उसके बाद सबसे दक्षिण में एक और पर्वत की यहाँ पर रेखा बनती है जिसे हमने शिवालिक कहा या फिर आउटर हिमालय या बाह्य हिमालय कहा। आज हम ट्रांस हिमालय और उत्तर पूर्वी पहाड़ी को कवर करने वाले हैं और इस प्रकार से हम उत्तर पर्वतीय क्षेत्र के उत्तर से दक्षिण तक की कहानी पूरी की पूरी खत्म कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के वीडियो की ट्रांस हिमालय से। ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय को आप एक और शब्द से जान सकते हैं, पार हिमालय। तो हिमालय के पार, हिमालय के उस तरफ जो पर्वत श्रृंखला हमें दिखती है उसे हम ट्रांस हिमालय या फिर पार हिमालय कहते हैं। अब ट्रांस हिमालय को हम किस तरीके से कवर करेंगे, तो मान लेते हैं कि आपसे मेंस में प्रश्न नहीं पूछा गया कि ट्रांस हिमालय का वर्णन करें या फिर ट्रांस हिमालय की विशेषताओं पर चर्चा करें। तो सबसे पहले तो आप यही बताएंगे कि ट्रांस हिमालय बना कब और उसका विस्तार कहाँ पर है। तो ट्रांस हिमालय कहाँ पर बना है, तो मैंने कल के वीडियो पर जब हिमालय की उत्पत्ति एवं विकास की कहानी बताई थी तब मैंने आप लोगों को ये बात बताई थी कि जब हम हिमालय की उत्पत्ति और विकास की बात करते हैं तब हम ये देखते हैं कि पूरा का पूरा हिमालय जो है वो सेनोजोइक एरा पर बना हुआ है। कहाँ पर? सेनोजोइक या फिर नवजीवी आप इसे काल कह सकते हैं। इस सेनोजोइक टाइम पीरियड पर हमने देखा कि टर्शरी काल के, टर्शरी युग के जो इपोक थे, जैसे कि पेलियोसीन, इओसीन। पेलियोसीन और इओसीन टाइम पीरियड पर हमें क्या बनता दिखता है, तो यहाँ पर हमें वलन की प्रक्रिया के माध्यम से, वलन की प्रक्रिया अर्थात फोल्डेड माउंटेन की प्रोसेस से ट्रांस हिमालय उठता हुआ दिखता है, एक सिंक्लाइन उठता हुआ दिखता है। और ये कहाँ तक विस्तारित होता है, तो ये विस्तारित होता है I T S Z. I T S Z अर्थात इंडो सेंकपो सचर जोन। मैंने कल आप लोग को बताया भी था कि जब फोल्डिंग होती है तो सिंक्लाइन और एंटीक्लाइन बनता है। सिंक्लाइन अर्थात एक नीचे की ओर मोड़ वाला भाग और एंटीक्लाइन मतलब कि एक ऊपर की ओर मुड़ा हुआ भाग। तो जब भी फोल्डिंग होती है तब हमने ये देखा है कि एक उठा हुआ भाग दिखता है और एक दबा हुआ भाग दिखता है। कुछ इस प्रकार से फोल्डिंग आपको देखने को मिलती है। तो जो सबसे उत्तर वाला भाग था, सबसे उठा वाला भाग था, यही ट्रांस हिमालय बना। और इस पेलियोसीन और इओसीन टाइम पीरियड तक, इस I T S Z तक हमको विकसित होता हुआ दिखता है ये वलन की प्रक्रिया से वलित पर्वत। और सबसे उत्तरी भाग को हम कहते हैं ट्रांस हिमालय। देखिए, जब भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट का टकराव होता है तो भारतीय प्लेट के तरफ से या फिर जो भारतीय प्लेट का सबसे अंतिम छोर था, उस अंतिम छोर में जब हमें उत्थित भूमि दिखता है, अपलिफ्टमेंट ऑफ लैंड दिखता है, तो उसे हम ग्रेटर हिमालय कहते हैं। लेकिन सिर्फ क्या भारतीय प्लेट में ही ये फोल्डिंग होगा क्या? नहीं, हमें ट्रांस हिमालय बनता हुआ दिखेगा यूरेशियन प्लेट के अंतिम छोर पर। तो जब भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट टकराता है तो भारतीय प्लेट वाले हिस्से से जब हमें भूमि उठती हुई दिखती है तो इसे हम कहेंगे ग्रेटर हिमालय सबसे अंतिम छोर पर। और यूरेशियन प्लेट वाले भाग में जब भूमि उठते हुए दिखेगी इसे हम क्या कहेंगे? ट्रांस हिमालय। तो ट्रांस हिमालय किसका भाग है? तो ट्रांस हिमालय भाग है यूरेशियन प्लेट का। ये चीज आप क्लियर कर चुके होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप यही बताएंगे कि ये पेलियोसीन और इओसीन टाइम पीरियड पर इसका निर्माण होता है, इसका विकास होता है, इसकी उत्पत्ति होती है, ठीक है। कहां से कहां तक? तो ट्रांस हिमालय से लेकर I T S Z तक हमें विकसित होता हुआ दिखता है। क्लियर है? दूसरी जानकारी जो आप बताएंगे इस क्वेश्चन के आंसर के रूप में, वो ये बताएंगे कि ट्रांस हिमालय यूरेशियन प्लेट का भाग बनता है या यूरेशियन प्लेट के सबसे अंतिम छोर का भाग बनता है। अंतिम जो कहानी या फिर उसके अगली जो कहानी आप बताएंगे वो इसकी कुछ खास बात पर बताएंगे। क्लियर है? ट्रांस हिमालय अगर आप देख रहे होंगे तो ट्रांस हिमालय हमारा ये वाला भाग मुख्य रूप से बनता है। इसके दक्षिण पर हमें ग्रेटर हिमालय बनता हुआ दिखता है। तो ट्रांस हिमालय के अंतर्गत क्या क्या आता है? तो ट्रांस हिमालय के अंतर्गत सबसे पहले काराकोरम आएगा। काराकोरम के दक्षिण पर हमें लद्दाख देखने को मिलेगा और लद्दाख के दक्षिण पर हमें देखने को मिलेगा जास्कर।
और इस प्रकार से ये तीन पर्वत श्रृंखला भाग बन जाती है ट्रांस हिमालय की। तो ट्रांस हिमालय के अंतर्गत कौन कौन सी पर्वत श्रृंखला आती है? तो सबसे उत्तर पर आप कहेंगे काराकोरम, उसके बाद आप बताएंगे लद्दाख और उसके बाद बताएंगे आप जास्कर। जब भी आपसे प्रश्न पूछा जाए तो मैंने आप लोगों को पहले भी ये सूचना दे दी है कि ज्योग्राफी के क्वेश्चन पर आपको डायग्राम तो बनाना अनिवार्य है। तो जब आपसे ट्रांस हिमालय के बारे में कोई भी प्रश्न पूछा जाए तो आप एक रफ डायग्राम बनाएंगे। आप यहां पर हिमालय को कुछ इस प्रकार से दिखाएंगे और उसके बाद आप इस हिमालय का जब आप ऐसा ऊपर वाला भाग बना देंगे तब आप मार्क करेंगे काराकोरम,लद्दाख और जास्कर। ये रफ डायग्राम के तौर पर होना चाहिए। अब रफ कहने का तात्पर्य ये नहीं है कि आप एकदम ही ज़्यादा उसे गड़बड़ कर दें, थोड़ा खूबसूरती अगर रहेगी तो देखने वालों को काफ़ी अच्छा लगेगा और आपके पेपर के प्रति बहुत ही सकारात्मक विचार उनके बन जाएंगे और ये सकारात्मक विचार सकारात्मक स्कोर के तौर पर आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए जब भी आप क्वेश्चन का आंसर लिखे ज्योग्राफी पर तब आपको मैप और डायग्राम का प्रेजेंटेशन करना अनिवार्य है। ये अपने दिमाग पर, अपने मनस पटल पर आप इसे अंकित कर लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ अभी तक हमने पता कर ली ट्रांस हिमालय के बारे में। पहली चीज़ क्या कि इसका निर्माण किस काल पर हुआ, फिर हमने देखा कि ये यूरेशियन प्लेट का भाग है, और उसके बाद हमने देखा कि कौन-कौन सी प्रमुख पर्वत श्रृंखला इस ट्रांस हिमालय का हिस्सा बनती है। क्लियर है? काराकोरम,लद्दाख और जास्कर। काराकोरम में ही हमें केटू देखने को मिलता है। अब ये केटू का एक और नाम है जिसे हम क्या कहते हैं, गॉडविन ऑस्टिन। क्लियर है? ये माउंट एवरेस्ट के बाद दूसरी सबसे बड़ी चोटी है और इसे कई जगहों पर यह भी कह दिया जाता है कि भारत की सर्वोच्च चोटी केटू है। लेकिन अगर आप टेक्निकल तरीके से जाएंगे तो ये जो काराकोरम वाला भाग है, ये जो केटू वाला भाग है, वो अभी पूर्ण रूप से भारत के हिस्से में नहीं है। ये हमें पीओके और एलओसी इन दोनों के मध्य इसका विस्तार देखने को मिलता है। तो राजनीतिक तौर पर, प्रशासनिक तौर पर क्या ये भारत के अंदर है? तो नहीं है। लेकिन क्योंकि ये विवादित हिस्सा है और हम ये मानते हैं कि विवाद जब निपट जाएगा और भारत के पक्ष में फैसला आएगा, एलएसी वाला हिस्सा भारत का हिस्सा बनेगा और उस समय ये केटू भी भारत का हिस्सा बन जाएगा। तब आप सही मायने में ये कह सकते हैं कि केटू भारत की सर्वोच्च चोटी बनती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, राकापोशी के बारे में बात करते हैं। राकापोशी पूरे विश्व की सबसे तीव्र ढाल वाली चोटी है। क्लियर है? अर्थात इसके जब आप ढाल पर देखेंगे तो बहुत ही यहां पर स्टीप स्लोप दिखेगा, बहुत ही तीव्र ढाल दिखेगा, एक जेंटल स्लोप आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो विश्व की सबसे तीव्र ढाल वाली चोटी राकापोशी कहां पर स्थित है? तो ये ट्रांस हिमालय पर स्थित है, ये जानकारी आप दे देंगे। दूसरी चीज आप ये बताएंगे कि इसी हिस्से पर हमें सिंधु नदी का मार्ग दिखता है। सिंधु नदी और सिंधु नदी के जो और सहायक नदियां हैं वो इसी मार्ग से होकर गुजरती हैं। क्लियर है? तो ये इस तरीके से आप नदियों के बारे में जानकारी दे दिए। और विश्व की बहुत ही प्रमुख हिमनद या ग्लेशियर्स भी हमको काराकोरम या फिर आप कह सकते हैं ट्रांस हिमालय में देखने को मिलती है। तो जो प्रमुख हमें हिमनद देखने को मिलते हैं उनके बारे में कुछ हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको ये हिमनद दिख रहे होंगे और ये रहा हिमनद की कहानी कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन से हिमनद स्थित हैं। तो पूरे विश्व की सबसे बड़ी हिमनद की जब आप बात करें तो वह है सियाचिन, लगभग 32 किलोमीटर की इसकी लंबाई है। देखिए, जब हम हिमनदों की घनत्व की बात करते हैं कि हिमनद सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं, तो वो एकदम श्योर तरीके से आप कह सकते हैं कि ये पश्चिम हिमालय पर पाए जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम पश्चिम हिमालय का अक्षांशीय विस्तार देखते हैं, लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन देखते हैं, तो यह क्या है, लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन के हिसाब से इक्वेटर से दूर है, विषुवत रेखा से दूर है। क्लियर है? एक बार और आप यहां पर क्लियर कर ले, अगर क्लियर ना हो तो। हमने हिमालय को कुछ इस प्रकार से देखा और हमने ये कल की क्लास में देखा था कि हिमालय का जो पश्चिम भाग है वो अधिक चौड़ा है और इसकी चौड़ाई की बात जब हमने की थी तब हमने क्या कहा था कि पश्चिम में हिमालय लगभग 500 किलोमीटर तक चौड़ा दिखता है, लेकिन अगर वही हम पूर्व की ओर चले जाते हैं तब हमें इसकी चौड़ाई मात्र 150 किलोमीटर तक देखने को ही मिलती है। अब ऐसा इसलिए हुआ था, मैंने कल की क्लास में या फिर पिछले वीडियो में कहा भी था कि इसके बारे में जानकारी हम देंगे, तो इसके बारे में जानकारी मैं यहाँ पर देकर इस चीज़ को मैं समाहित करना चाहूँगा। ऐसा इसलिए है कि जब यूरेशियन प्लेट से भारतीय प्लेट टकरा रहा था तो टकराव में सबसे पहली टकराव भारतीय प्लेट के पश्चिम भाग पर देखने को मिलती है। जब ये पश्चिम वाला भाग इससे टकरा जाता है यूरेशियन प्लेट से और उसके बाद ये पूर्वी वाला भाग आकर टकराता है, तो आप कॉमन सेंस अगर लगाएंगे कि सबसे पहले अगर पश्चिम भाग टकराता है और पूर्व वाला भाग जब उसके बाद आकर टकराता है, तो जब तक पूर्व वाला भाग आकर टकराएगा तब तक तो पश्चिम वाला भाग काफी अंदर तक धंस चुका होगा, क्योंकि गतिमान तो यहाँ पर अभी भी है भारतीय प्लेट। तो अगर पूर्व वाला प्लेट थोड़ी देर से आकर टकराता है और पश्चिम वाला प्लेट टकरा चुका है और एक लंबी अवधि तक वो टकराव के हिसाब से गतिमान की स्थिति पर वो यूरेशियन प्लेट के अंदर धंसता जाता है, तो जाहिर सी बात है कि हमें हिमालय का जो पश्चिम वाला भाग है अधिक चौड़ा दिखेगा, या फिर हमारा जो उत्तर पर्वतीय क्षेत्र है वो पश्चिम दिशा पर काफ़ी चौड़ा दिखेगा, क्योंकि उसे यूरेशियन प्लेट में एंट्री किए हुए काफ़ी टाइम हो जाता है। इसके साथ साथ एक और कारण है कि जब हम पश्चिम भाग पर देखते हैं प्रायद्वीपीय भारत के या फिर भारतीय प्लेट के, तो भारतीय प्लेट पर हमें इस क्षेत्र पर बृहद स्थल आकृति पहले से उपस्थित दिख रही थी, जैसे कि अरावली, विंध्यन, सतपुड़ा, ये ऐसी आकृतियां थी जिनका निर्माण इस इंडियन प्लेट पर बहुत लंबे समय से हो चुका था। आप कह सकते हैं कि प्री कैम्ब्रियन और पैलोजोइक एरा पर ही इनका निर्माण यहाँ पर हो चुका था और ये बहुत बड़े-बड़े भूखंड थे, बड़ी-बड़ी स्थल आकृतियां थी।
स्थल आकृतियां अगर बड़ी हैं तो इसका क्या तात्पर्य है कि उनके पास बल ज्यादा होगा, उनके पास ताकत ज्यादा होगा। तो अब आप अनुमान लगाइए कि अगर पश्चिम वाला भाग पहले टकराता है और पश्चिम वाले भाग पर ज्यादा ताकत है बड़ी स्थल आकृतियों के रूप में, तो ये ज्यादा अंदर तक एंटर करेगा। तो ज्यादा अंदर तक अगर एंटर कर जाता है पश्चिम वाला भाग, तो जाहिर सी बात है कि हमें हिमालय के पश्चिम भाग में चौड़ाई ज्यादा दिखेगी। अब चौड़ाई ज्यादा दिख रही है, इसका अगर हम टेक्निकल शब्दों में एक्सप्लेनेशन कहें तो हम ये कहेंगे कि जो पश्चिम वाला भाग होगा उस पश्चिम वाले भाग की जो अक्षांशीय स्थिति होगी, जो लैटिट्यूडनल पोजीशन होगा, वो तुलनात्मक रूप से पूर्वी वाले भाग से काफी ऊपर होगा और इक्वेटर से, विषुवत रेखा से इस पश्चिम वाले भाग का जो अंतिम छोर है काफी दूर होगा। और अगर इक्वेटर से कोई भी स्थान अगर दूर हो जाता है तो इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य यह है कि सूर्य की किरणें वहां पर कम पहुंचने वाली है या फिर परपेंडिकुलर या लंबवत होकर तो नहीं पहुंचने वाली है साल भर में कभी भी। तो जब भी कोई भी स्थान विषुवत रेखा से दूर जाने लगता है, दूर होने लगता है, तब हम ये पाते हैं कि सूर्य की किरणों का प्रभाव उतने तीव्र स्थिति पर उस पर नहीं पड़ता जितने तीव्र स्थिति पर हमें विषुवत रेखा पर उसका प्रभाव देखने को मिलता है। तो जाहिर सी बात है कि अगर पश्चिमी वाला भाग काफी चौड़ा है, काफी अंदर तक धंसा हुआ है, अर्थात विषुवत रेखा से ये क्या है, दूर है। और अगर विषुवत रेखा से दूर है तो वहां पर सूर्य की किरणें नहीं पहुंच पाएंगी, अर्थात ठंडा वहां हो सकता है। ठंडे होने के साथ साथ वहां की ऊंचाई, वहां के एल्टीट्यूड भी हमें ज्यादा देखने को मिलते हैं। जैसे कि आपने अभी देखा कि यहां पर केटू है, यहीं पर इसी वाले भाग पर हमें नंद, नंगा पर्वत देखने को मिलेगा। हालांकि ग्रेटर हिमालय का भाग है, लेकिन हम पश्चिमी हिमालय के तौर पर उसे देख रहे हैं। क्लियर है? तो यहां पर हाइट ज्यादा होने के कारण और विषुवत रेखा के दूर होने के कारण यहां पर तापमान सामान्य रूप से कम होता है। और अगर सामान्य रूप से तापमान वहां पर कम होगा तो वहां पर ग्लेशियर्स भी आपको अमूमन देखने को मिल जाएंगे। और यही सब कारण बन जाते हैं ट्रांस हिमालय पर विश्व की बड़ी-बड़ी हिमनदों की उपस्थिति के। तो सबसे पहले जो हमने यहां पर बात की वो किसकी की, तो हमने बात की यहां पर सियाचिन ग्लेशियर की। और सियाचिन ग्लेशियर आपको कुछ इस प्रकार से यहां पर देखने को मिलेगा। क्लियर है? सियाचिन ग्लेशियर्स के अगर आप पश्चिम और पूर्व पर जाएंगे तो ये वाला भाग एलओसी के अंतर्गत आता है, अर्थात यहां पर पाकिस्तान का प्रशासनिक अधिकार है अभी। और इस वाले भाग को अगर आप देखें तो यहां पर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल या फिर आप यहां पर वास्तविक रेखा पर देख सकते हैं। तो इस पर किसका अधिकार होगा, तो बेशक इसमें हमारे पड़ोसी भाई चीन का अधिकार होगा। और इन दोनों के बीच में ये जोड़ के रूप में काम करता है कौन, सियाचिन ग्लेशियर। सियाचिन ग्लेशियर के बारे में एक और खास बात कि ये पूरे विश्व का हाईएस्ट बैटल ग्राउंड है।
इसका क्या तात्पर्य हुआ? इसका तात्पर्य यह हुआ कि जब हम सैनिकों की तैनाती की बात करते हैं कि सैनिक तैनात है किसी एक जगह पर, तो उसे हम बैटल ग्राउंड कहते हैं। तो पूरे विश्व में सबसे ऊंचा ऐसा स्थान जहां पर सैनिक तैनात किए जाते हैं वह है सियाचिन ग्लेशियर, और इसीलिए सियाचिन ग्लेशियर को विश्व का हाईएस्ट बैटल ग्राउंड कहा जाता है। हमने कुछ दिनों पहले न्यूज़ में भी देखा था कि हमारे देश के गृह मंत्री भी जब अपना शपथ लिए थे और जब अपना पद ग्रहण किए थे तो उसके तुरंत बाद उन्होंने सैनिकों के उत्साहवर्धन के लिए सियाचिन ग्लेशियर या सियाचिन पर जाकर क्या किया था, उनका उत्साहवर्धन किया था, वहां पर जाकर उन्हें मोटिवेट किया था। क्लियर है? तो ये सियाचिन ग्लेशियर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब भी हिमनदों के बारे में आपसे पूछा जाए तो आप इस तरीके से डायग्राम बनाकर, मैप बनाकर इन ग्लेशियर्स को वहां पर पॉइंट करेंगे। ठीक है, ये ग्लेशियर और क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्हीं ग्लेशियर्स के सहायता से हमारे देश में बड़ी-बड़ी विशाल विशाल नदियां क्या होती हैं, प्रभावित होती हैं। हमने पिछले वीडियो पर जब देखा था तो हमने ये भी बात की थी कि हिमालय की जो नदियां होती हैं वो नदियों को हमने बारहमासी नदी कहा था, उन नदियों को हमने सदा नीरा कहा था। ऐसा इसलिए क्योंकि साल भर में हमेशा उसमें जल मात्रा काफ़ी अच्छी बनी रहती है। जब मानसून का टाइम होता है, वर्षा का टाइम होता है, तब वर्षा के पानी से उसमें जल मात्रा होती है, और जब मानसून का टाइम नहीं होता तब इन्हीं विशाल हिमनदों के पिघलने से उसमें जल मात्रा पहुंचते रहती है। तो इन हिमनदों के कारण ही हमारे पास में बारहमासी नदियां बनती हैं, और यही नदियां जब मैदानी क्षेत्र पर पहुंचती हैं तब हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। और हमारे, हम देखते हैं कि उत्तर भारत का विशाल मैदान भी इन्हीं नदियों के द्वारा निर्मित होता है। यह भी कहा जाता है कि उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है वो हिमालय का वरदान है। अब ये वरदान क्यों है, तो इसके पीछे कंसेप्ट हम देखेंगे कब, जब हम great plain of northern India पढ़ेंगे। चलिए कुछ और हिमनदों के बारे में यहां पर बात कर लेते हैं। सियाचिन ग्लेशियर आपने देख लिया, अब बात करते हैं हिस्पर ग्लेशियर की। तो हिस्पर ग्लेशियर आपको इस क्षेत्र पर देखने को मिलेगा। क्लियर है? फिर हम बात करते हैं बतूरा की। तो बतूरा से जब हम उत्तर पश्चिम की ओर चलते हैं, हिस्पर से जब हम उत्तर पश्चिम दिशा पर चलेंगे तब हमें क्या दिखेगा, बतूरा। तो सियाचिन ग्लेशियर एक, जब हम उसके पश्चिम पर गए तो हिस्पर। आप इस तरीके से याद रखेंगे कि कौन सा चीज किसके पश्चिम पर किसके पूर्व पर है। जब आप इस तरीके से याद रखेंगे तब आप मैप और डायग्राम प्रेजेंटेशन पे बहुत आसानी से काम कर पाएंगे। तीसरा हमने क्या कहा, बतूरा ग्लेशियर, वो कहां पर है, हिस्पर के उत्तर पश्चिम पर है। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद चांगो लुगमा हमें दिखता है, तो ये कहां पर है, तो ये हमें हिस्पर के दक्षिण पूर्व दिशा पर स्थित होता हुआ दिखेगा। तो सियाचिन ग्लेशियर, हिस्पर, बतूरा और उसके बाद ये चौथा हमें दिखा चोगोलुंगमा। बियाफो की बात करते हैं तो बियाफो हमें यहां पर उत्तर पर देखने को मिलेगा। आप मुख्य रूप से कह सकते हैं कि एकदम ही ट्रांस हिमालय के अंतिम छोर पर देखने को मिलेगा ये।
आगे बढ़ते हैं। बियाफो के बाद हमें बालतोरो और गशेरबम, जिसकी लंबाई अट्ठावन और उनचालीस किलोमीटर की देखने को मिलती है, ये सारे हिमनद भी कहाँ पर स्थित हैं? तो ये हिमनद भी हमें ट्रांस हिमालय पर बने हुए देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार से कुछ हिमनदों के नाम, उनकी लंबाई और एक सामान्य जानकारी आपके पास होनी चाहिए। स्थान के तौर पर आपके पास जानकारी होनी चाहिए कि इनकी स्थिति कहाँ पर है, अंदाजन भी होगा तो चलेगा। क्लियर है? तो इस प्रकार से हमने ट्रांस हिमालय को समाप्त कर लिया। तो एक बार हम फिर से रिवाइज करते हैं ट्रांस हिमालय को। तो ट्रांस हिमालय जब हमने देखा तो हमने ये कहा कि पेलियोसीन और यूएसीन पीरियड पर किसके टर्शरी युग के, किसके सेनोजोइक महाकल्प में इसका निर्माण हुआ है। I T S Z तक इसका निर्माण हमें देखने को मिलता है और यह ट्रांस हिमालय यूरेशियन प्लेट का सबसे अंतिम छोर बनता है। फिर उसके बाद हमने देखा कि इस ट्रांस हिमालय के अंतर्गत कौन-कौन सी पर्वत श्रृंखला आती है, तो हमने देखा कि काराकोरम,लद्दाख और जास्कर इसी काराकोरम के हिस्से या इसी ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आते हैं। हमने केटू की स्थिति देखी, काराकोरम में हमें यह देखने को मिलेगा गॉडविन ऑस्टिन, जो भारत की सबसे उच्चतम चोटी जिसे कहा जाता है, लेकिन टेक्निकल क्या अंतर है वो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद हमने कुछ नदियों के बारे में बात किया कि इन्हीं क्षेत्रों से, इन्हीं लद्दाख और जास्कर के मध्य से सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियां श्योक जो है वो प्रभावित होती हैं। क्लियर है? उसके बाद हमने कहा कि इसी क्षेत्र पर हमें विश्व प्रसिद्ध हिमनद देखने को मिलेंगे और वो कुछ हिमनदों की चर्चा हमने यहाँ पर कर ली, जिसमें सबसे प्रमुख हमने बात किया सियाचिन ग्लेशियर की, सियाचिन हिमनद की। तो इस प्रकार से हमने समाहित कर दिया ट्रांस हिमालय के संपूर्ण जानकारी को। ट्रांस हिमालय की कहानी खत्म करने के बाद अब उत्तर पर्वतीय क्षेत्र के अगले पड़ाव की हम तरफ चलते हैं और जिसका नाम है उत्तर पूर्वी पहाड़ियां। तो उत्तर पूर्वी पहाड़ियां तो आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे कि इनका जो विस्तार है वो भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में होंगे, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, इन पर इसका विस्तार देखने को मिलेगा। अब इसके बारे में, इस पहाड़ियों के बारे में जानने से पहले कुछ हम इसकी पृष्ठभूमि पर बात कर लेते हैं। तो देखिए, जब हिमालय बना तो हिमालय के विकास के बाद हमें अक्ष संघीय मोड़ देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? अक्ष संघीय मोड़, जो कि हिंदी में यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। मैं इंग्लिश पर इसका नाम यहाँ पर लिख रहा हूँ। इंग्लिश में इसे कह दिया जाता है सिंटेक्सियल बैंड। सिंटेक्सियल बैंड क्या होता है? तो जब हम हिमालय को देखते हैं तो हिमालय का विस्तार कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है और दोनों ही छोरों पर पहुंचने के बाद, अर्थात पश्चिम के छोर पर और पूर्व के छोर पर पहुंचने के बाद हमें एक सडन साउथवर्ड बेंड देखने को मिलता है, एक दक्षिणवर्ती मोड़ देखने को मिलता है। जब हम यहां पर पहुंचते हैं, अगर आप इस क्षेत्र पर देखें, एटलस पर अगर आप नजर डालें तो हमें यहां पर पामीर नॉट देखने को मिलता है, जहां पर हिंदू कुश, सुलेमान और ट्रांस हिमालय का जोड़ देखने को मिल रहा था। तो इस क्षेत्र के बाद हम यहां पर पश्चिम की दिशा पर एक मोड़ देखते हैं। आप यहां पर कह सकते हैं कि नंगा पर्वत पीर पंजल जैसे पर्वत हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। क्लियर है? और जैसे हम पूर्व की तरफ जाते हैं तो पूर्व की तरफ भी हमें ये मोड़ देखने को मिलता है और ये जो इसका दक्षिण की ओर हिमालय का विस्तार बनता हुआ दिखता है उसे ही हम कहते हैं उत्तर पूर्वी पहाड़ी। तो उत्तर पूर्वी पहाड़ी नामकरण इसका पड़ा हुआ है इसलिए क्योंकि यह उत्तर पूर्वी राज्यों पर विस्तारित है, लेकिन यह हिमालय का ही एक भाग बनता है। जब हिमालय अपने पूर्व के छोर पर दक्षिणवर्ती मोड़ पर विस्तारित हो जाता है तो वो जो हिमालय का भाग आज हमें देखने को मिलता है उसे ही हम उत्तर पहाड़ी या उत्तर पूर्वी पहाड़ी के तौर पर जानते हैं। अब उत्तर पूर्वी पहाड़ी अगर आपने कह दिया तो राज्यों के आधार पर आपने इसका नाम किया है, तो हम हर एक पहाड़ी के बारे में या इनके विस्तार के बारे में राज्यों के आधार पर जानकारी इकट्ठा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अरुणाचल प्रदेश की ओर चलते हैं और देखते हैं कि अरुणाचल प्रदेश में कौन-कौन सी पहाड़ियां विस्तारित है, प्रमुख पहाड़ियां विस्तारित है उत्तर पूर्वी पहाड़ियों की कहानी में। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं यहाँ पर डफला हिल्स की। तो डाफला हिल्स आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? ये आपको देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश के पश्चिमी भाग पर। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे डाफला हिल्स। डाफला हिल्स के बाद आपको जो अगली पहाड़ी देखने को मिलेगी वह इसके उत्तर पर देखने को मिलेगी, वह है मेरी हिल्स। ये आपको हर एक पहाड़ी के बारे में कहानी याद नहीं करनी है, हमें अपनी तैयारी कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से करना है, अर्थात इतना ही जानकारी इकट्ठा करना है जितना हमारे काम के हो। अब आप डाफला हिल्स और मेरी हिल्स के बारे में पूरी की पूरी कहानी निकालने अगर बैठ जाते हैं तो थोड़ा सा ये गड़बड़ हो जाएगा। पहली बात तो ये कि जब आप उत्तर पूर्वी पहाड़ी के बारे में कुछ लिख रहे होंगे तो जो सामान्य जानकारी मैंने आपको दी वो तो पहले आप लिखेंगे ही लिखेंगे, जैसे कि कि हिमालय का भाग है, सिंटैक्सियल बेंड जैसा टेक्निकल शब्द अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो मार्क्स आपको बेहतर मिलेगा। और सिंटैक्सियल बैंड को थोड़ा आप बता देंगे कि उत्तर पूर्वी पहाड़ी क्या है, तो ईस्टर्न साइड में या पूर्वी भाग में हिमालय के दक्षिणवर्ती मोड़ जिसे सिंटैक्सियल बैंड कहा जाता है, इसके बाद हिमालय के विस्तारित क्षेत्र को ही हम उत्तर पूर्वी पहाड़ियों के तौर पर जानते हैं। अब हम अरुणाचल प्रदेश पर जब पहुंचे तब हमने डाफला हिल्स और मिरी हिल्स के बारे में जाना, तो इसे हम इस तरीके से जान रहे हैं कि हम जब मैप बनाएंगे तब कौन सी पहाड़ी को कहां पर लिखकर कहां पॉइंट करना है ये हमें याद रखना है। सबसे पहले हमने डाफला लिखा, ये अरुणाचल प्रदेश के दक्षिण पश्चिम वाले भाग पर देखने को मिलेगा। थोड़ा ऊपर जब आप जाएंगे तो मैप से पॉइंट करेंगे और मैप से पॉइंट आप क्या करेंगे, मिरी हिल्स। मिरी हिल्स के बाद आप थोड़ा सा जब और ऊपर की ओर जाएंगे तब आपको यहां पर दिखेगा अबोर हिल्स। थोड़ा सा ये इमेज ऑथेंटिसिटी के कारण हो सकता है आपको क्लियर ना हो, तो मैं यहां पर लिख भी देता हूं कि यहां पर आपको दिखा अबोर हिल्स, क्लियर है, यहां पर आपको दिखा मेरी और यहां पर आपको दिख रहा है डाफला हिल्स, क्लियर है। दक्षिण पर डाफला, उसके ऊपर मेरी और उसके ऊपर आपको अबोर हिल मिल गया। अबोर के बाद जब अरुणाचल प्रदेश के यहां पर पहुंचते हैं, उत्तर वाले भाग पर जब हम पहुंचते हैं, तब हमें यहां पर क्या देखने को मिलता है, हमें यहां पर तब देखने को मिलता है मिशमी हिल्स।
ठीक है, तो एक बार फिर से हम रिकॉल कर लेते हैं कि सबसे दक्षिण में डाफला, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर जाए तो मिरी हिल्स, मिरी हिल्स के थोड़े ऊपर पहुंचे तो अबोर, और अबोर के उत्तर में हम पहुंचे तो मिशमी हिल्स। तो ये हो गए अरुणाचल प्रदेश के प्रमुख पहाड़ियां जो उत्तर पूर्वी पहाड़ी के भाग बनते हैं। तो जब अरुणाचल प्रदेश का आपने इतनी पहाड़ी देख ली तो क्या इतने में समाप्त हो गया क्या? नहीं, एक और पहाड़ी के बारे में जानकारी आपके पास होनी चाहिए, और वह पहाड़ी कौन सी होगी? पटकई बूम। पटकई बूम हमें कहाँ देखने को मिलेगी? तो पटकई बूम हमें देखने को मिलेगी इस वाले भाग पर, या फिर अरुणाचल प्रदेश के दक्षिण वाले भाग पर, आप इसे कह सकते हैं दक्षिण पूर्व वाले भाग पर। और ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि पटकई बूम अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के मध्य सीमा बनाता है। अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के मध्य सीमा बनाता है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि भारत और म्यांमार के मध्य सीमा बनाने का काम अरुणाचल प्रदेश वाले साइड पर कौन करता है? तो वह करता है पटकई बूम। इसका आपको स्थान स्थिति यहां पर देखने को मिल रही होगी, आप बेशक उसको मैप में लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से अरुणाचल प्रदेश की कहानी जो है वो समाप्त होती है। और अरुणाचल प्रदेश के बाद हम अगले राज्य की तरफ अपना रुख करते हैं, और अगला राज्य हमें कौन सा देखने को मिलेगा? तो यह देखने को मिलेगा नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा। तो एक बार में लाइन से सभी राज्यों के उत्तर पूर्वी विस्तार को हम यहाँ पर देखने जा रहे हैं। नागा पहाड़ी पर कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे, नागालैंड पर। फिर आपको मणिपुरी कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो ये आपको देखने को मिलेगा मणिपुर राज्य में। फिर आपको मिजो हिल्स, मिजो पहाड़ी कहाँ देखने को मिलेगी? तो यह आप देख रहे होंगे मिजोरम में। और त्रिपुरा पर जब आप जाएंगे तब आपको त्रिपुरी पहाड़ी देखने को मिलेगी। इन सभी श्रृंखलाओं में एक अनोखी बात बरेल श्रेणी पर देखने को मिलती है जो कि स्थित है यहां पर। ठीक है, इस जगह पर आप बरेल को देख पा रहे होंगे, बरेल। अब ये खास बात इसलिए है क्योंकि यह जो बरेल श्रेणी है ये उत्तर पूर्व के तीन राज्यों के मध्य स्थापित है, या फिर तीन राज्यों में इसका विस्तार देखने को मिलता है। अगर आप इस बरेल पहाड़ी के पश्चिम पर चले जाएंगे, बरेल पहाड़ी के पश्चिम पर चले जाएंगे तो आपको असम देखने को मिलेगा। क्लियर है? जब आप इसके पश्चिम पर चले जाएंगे, सॉरी पूर्व पर चले जाएंगे, तब आपको मणिपुर देखने को मिलेगा। और जब आप इसके उत्तर पश्चिम पर चले जाएंगे तब आपको नागालैंड देखने को मिलेगा। तो नागालैंड, मणिपुर और आसाम, इन तीन राज्यों के जॉइंट पर हमें ये बरेल श्रेणी की पहाड़ी देखने को मिलती है। तो ये बरेल के बारे में जब आप लिखेंगे तो ये चर्चा तो आप ज़रूर करेंगे कि इसका विस्तार कहाँ देखने को मिलता है। तो ये बरेल पहाड़ी का जो विस्तार है, इसका जो स्थान है, इसकी जो स्थिति है, वो तीन राज्यों के जॉइंट पर हमें देखने को मिलती है। असम में एक और महत्वपूर्ण पहाड़ी है जिसे हम कहते हैं मिकिर हिल्स, और ये आपको असम के ऊपर पर देखने को मिलेगा। जब आप उत्तर पूर्व के राज्य पर पहुंचेंगे तब आपको गारो खासी जयंतिया भी दिखेगा मेघालय पर। क्या मेघालय को हम उत्तर पूर्वी पहाड़ियों पर सम्मिलित कर सकते हैं? तो नहीं, क्योंकि यह भले उत्तर पूर्व के राज्य पर स्थित है, लेकिन भूगर्भिक संरचना के आधार पर, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर या उनके चट्टानों के अध्ययन के आधार पर ये जो पहाड़ी है गारो खासी जयंतिया, ये हमें उत्तर पूर्वी या फिर हिमालय जैसे पहाड़ियों की विशेषता नहीं दिखाती। जब हम उत्तर पूर्वी पहाड़ियों के बारे में बात करते हैं तब हम कहते हैं कि हिमालय का ही विस्तारित भाग है। तो इस निष्कर्ष पर हम कैसे पहुंचते हैं? तो हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं उनके जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर को देखकर, उनके चट्टानों की संरचना को देखकर। अगर चट्टानों की संरचना हमें टर्शरी काल पर देखने को मिलती है, सेनोजोइक महाकल्प पर देखने को मिलती है, तो बेशक वो हिमालय का ही उद्गम और विकास की समय अवधि थी। और ये जो पहाड़ियां हैं जैसे कि डाफला, मिकिर, पटकईबुम, इनकी जो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर है ये भी टर्शरी और सेनोजोइक महाकल्प में देखने को मिलता है। और इस जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर संरचना के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि उत्तर पूर्वी पहाड़ी जो है वो हिमालय का ही विस्तारित भाग है। लेकिन जब हम गारो खासी जयंतिया को देखते हैं तो इनका जो निर्माण है, इनका जो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर है, ये प्रायद्वीपीय भारत के समय अवधि के हमको काल से मिलता जुलता दिखता है। अर्थात जब प्रायद्वीपीय भारत का निर्माण हुआ था उसी जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर का उसी समय पर हमें गारो खासी जयंतिया भी बनता हुआ दिखता है। तो उत्तर पूर्वी राज्यों में जरूर ये स्थित है गारो खासी जयंतिया, लेकिन ये उत्तर पूर्वी पहाड़ियों में सम्मिलित हम नहीं करते, ये हम प्रायद्वीपीय भारत में सम्मिलित करते हैं। प्रायद्वीपीय भारत के मेघालय के पठार या फिर पूर्वी पठार पर हम इसे सम्मिलित करते हैं। तो इस चीज़ को आप क्लियर करें, बहुत द्वंद्व रहता है। कई लोगों का ये मानना होता है कि गारो खासी जयंतिया जो है वो भी हम इन्हीं पहाड़ों के साथ जोड़ दें, लेकिन ऐसा आप नहीं कर सकते क्योंकि हमने जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर देखकर भिन्नता पाई है। बरेल श्रेणी के बाद मिकिर पहाड़ी आसाम आपका क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम अगले पड़ाव पर पहुंचेंगे जो कि है पश्चिम से पूर्व हिमालय तक की कहानी। तो पश्चिम से पूर्व हिमालय का विस्तार आपको इस मानचित्र पर दिख रहा होगा। जब हम हिमालय को विभाजित करते हैं पश्चिम से पूर्व के आधार पर, तो पश्चिम हिमालय पर हम दो हिस्सों को शामिल करते हैं। सबसे पश्चिमी वाला जो भाग होगा उसे हम कहेंगे पंजाब हिमालय, और इसका विस्तार जब आप बताएंगे तो कहां से कहां तक, तो इसका विस्तार आपको सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी तक इसका विस्तार आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है? कहां से कहां तक? सतलज नदी, सॉरी सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी तक इस सबसे पश्चिमी भाग का विस्तार देखने को मिलेगा, जिसे हम पंजाब हिमालय कहते हैं। इस पंजाब हिमालय के अंतर्गत क्या-क्या आते हैं, तो जो अभी आपने पढ़ा काराकोरम,लद्दाख, जास्कर, अर्थात ट्रांस हिमालय के ये तीनों चोटी पंजाब हिमालय के भाग बनते हैं, अर्थात पश्चिमी हिमालय के भाग बनते हैं। फिर जब हम ग्रेटर हिमालय की बात करते हैं तो ग्रेटर हिमालय का नंगा पर्वत भी इसी पंजाब हिमालय का भाग बनता है। तो फिर से एक बार बता दूं कि कहां से कहां तक, तो सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी तक जो हिमालय का भाग हमें दिखता है उसे हम पंजाब हिमालय कहते हैं और हिमालय का यह सबसे पश्चिमी भाग है। इसके अंतर्गत कौन-कौन से पर्वत श्रेणी आते हैं, तो इसके अंतर्गत काराकोरम,लद्दाख, जास्कर और नंगा पर्वत आते हैं ग्रेटर हिमालय के। फिर जब हम थोड़े से पूर्व की ओर चलेंगे तब हमें कुमाऊं हिमालय दिखेगा और कुमाऊं हिमालय का विस्तार हमें देखने को मिलता है सतलज नदी से काली नदी तक। यहाँ पर आपको सतलज नदी का भाग दिखेगा और जो इसका पूर्वी छोर होगा वो काली नदी का भाग दिखेगा। और इसके अंतर्गत कौन-कौन से पर्वत श्रृंखला आते हैं, तो मुख्य रूप से यहाँ पर उत्तराखंड के पर्वत श्रृंखला आते हैं। सही मायने में कह दिया जाए तो उत्तराखंड के ही कुमाऊं क्षेत्र के आधार पर इसका नाम कुमाऊं हिमालय रखा गया है। उत्तराखंड में प्रमुख जो नदियां हैं जैसे कि गंगा नदी, इनका उद्गम भी यहीं पर दिखता है। केदारनाथ, बद्रीनाथ भी आपको यहीं देखने को मिलेगा। तो ये वाले जो भाग हैं, ये वाले जो हिस्से हैं, यह ये सारे जो भू आकृतियां हैं, ये हमें कुमाऊं हिमालय के अंतर्गत देखने को मिलता है। फिर हमें देखने को मिलेगा नेपाल हिमालय, और नेपाल हिमालय कहाँ से कहाँ तक विस्तारित है, तो यह काली नदी से लेकर तीस्ता नदी तक विस्तारित हमको देखने को मिलेगा, जो सिक्किम आसाम वाले क्षेत्र पर बहता हुआ दिखता है। इसे आप कहेंगे कि यह सबसे उच्चतम भाग होगा। क्यों? क्योंकि इसी क्षेत्र पर आपको माउंट एवरेस्ट देखने को मिलता है। जो प्रमुख यहाँ पर पर्वत श्रेणी देखने को मिलेगी वो कौन-कौन सी देखने को मिलेगी, तो वह आपको देखने को मिलेगी धौलागिरी। क्लियर है? धौलागिरी के बाद जैसा मैंने आपको बताया माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट के बाद आपको यहाँ पर मंसालू, मकालू, ये सारे पर्वत श्रेणी देखने को मिलेंगे। जब हम सबसे पूर्वी हिमालय की बात करते हैं तो इसे आप असम हिमालय कहेंगे, और यह तीस्ता नदी से लेकर दिहांग नदी तक इसका विस्तार देखने को मिलता है। और जो यहाँ पर आपको प्रमुख पर्वत श्रृंखला देखने को मिलेगी वो कौन सी होगी, सबसे पहले तो आप सिक्किम के कंचनजंगा का नाम लिख देंगे, कंचनजंगा, और आप अरुणाचल के नामचा बारवा के बारे में भी लिख देंगे। तो कंचनजंगा और नामचा बारवा कहाँ पर स्थित है, तो यह आसाम हिमालय का भाग बनता है। तो इस प्रकार से एक प्राथमिक विस्तार हमने पश्चिम से पूर्व हिमालय का देख लिया। लेकिन इससे संबंधित प्रश्न जो बहुत ही सामान्य तौर पर पूछा जाता है वो ये है कि पश्चिम हिमालय और पूर्व हिमालय के मध्य अंतर क्या है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि जब हम इसे हिमालय कह देते हैं तो यह बात तो तय है कि इनका जो निर्माण है और इनका जो विकास है वो लगभग लगभग एक ही समय अवधि पर हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया सेनोजोइक एरा के टर्शरी युग पर इसका निर्माण हुआ है। तो एक ही समय पर जब किसी भू आकृति का निर्माण होता है, विकास होता है, तब उसमें अगर कुछ भिन्नता हमें देखने को मिलती है तो इसका यह तात्पर्य है कि समय तो बराबर था, लेकिन कुछ और वहां पर कारक काम किए, कुछ और फैक्टर वहां पर अपना रोल प्ले किए हैं, जिस कारण से पश्चिम और पूर्व हिमालय में हमें अंतर देखने को मिलता है। तो इसी आधार पर यह जानना बहुत ही आवश्यक हो जाता है कि आखिर ऐसे कौन से कारक काम किए जिस कारण से हमें पश्चिम हिमालय अंतर दिखता है पश्चिम हिमालय में पूर्वी हिमालय के। और इसी आधार पर प्रश्न सामान्य तौर पर पूछा जाता है कि पश्चिम हिमालय और पूर्व हिमालय के मध्य अंतर स्थापित करो या अंतर स्पष्ट करो। तो इस प्रकार से हम अंतर वाला क्वेश्चन डील करेंगे। तो जब भी अंतर वाला क्वेश्चन आपको डील करना होगा तो आप कैसे करेंगे, आप कॉलम के तौर पर करेंगे। ये आंसर लिखने का एक और महत्वपूर्ण तरीका है। जब हम स्कूल में थे, जब हम छोटे बच्चे थे, तब हमें सिखाया जाता था कि जब भी आप अंतर लिखेंगे तो दो कॉलम बनाएंगे और उन दो कॉलम के आधार पर आप अंतर अंतर लिख देंगे। जैसे कि अगर मेरी हाइट किसी व्यक्ति से मेजर करनी हो, अच्छा मैं अपने आप को एग्जाम्पल पर नहीं लेता, मान लो राम और श्याम की यहाँ पर अंतर बताने को बात की गई है, तो आप जैसे सबसे पहले लिखते हैं कि राम लंबा है, श्याम वाले में लिखेंगे श्याम राम से छोटा है। तो ये जो पहला जो अंतर आपने लिखा वो किस पर लिख दिया, तो ये आपने हाइट में लिख दिया। आपने बताया कि राम का जो रंग है वो सफ़ेद है, साफ है, गोरा है, और जो श्याम है वो थोड़ा सा सांवले रंग का आता है। तो दूसरा जो अंतर आपने लिखा वो किस पर लिख दिया, रंग पर। तो जब हम कॉलम बनाते हैं और कॉलम बनाने के बाद हम वो आधार लिख देते हैं, जैसे कि हाइट का आधार, रंग का आधार, तो चेक करने वाले को बहुत ही मज़ा आता है इस पेपर को देखने पर, क्योंकि उसको मेहनत नहीं करना पड़ता। उसको ये चीज़ें एकदम क्लियरली दिखती है कि जो भी अंतर यहाँ पर दिया गया है उन अंतर का आधार क्या है। लेकिन जब हम इस अंतर वाले को पैराग्राफ में लिख देते हैं तब क्या होता है कि हमें खोजना पड़ेगा, अर्थात जांचकर्ता को खोजना पड़ेगा कि पश्चिमी हिमालय का कोई एक अंतर जो पहली लाइन पर लिखा हुआ है वही ग्राउंड पर, उसी आधार पर पूर्वी हिमालय का जब अंतर लिखा है तो पैराग्राफ के कौन से लाइन पर है। तो हम क्या करेंगे, अपने पेपर को बहुत ही अच्छे से प्रेजेंटेबल बनाएंगे, जिससे जांचकर्ता सारी महत्वपूर्ण जानकारी बहुत आसानी से देख ले, एक सकारात्मक चित्र बना लेंगे हम उसके दिमाग में अपनी, और वो सकारात्मकता जो है आपको स्कोर के तौर पर दिखेगी और सीधे मायने पर आपको मेरिट लिस्ट में अपने नाम में देखने को मिलेगी। तो चलिए हम अंतर वाली कहानी शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे जो पहला जो कॉलम है वहाँ पर आपको अंतर का आधार दिख रहा होगा और उसके बाद पश्चिम और पूर्वी हिमालय आपको दिख रहे होंगे। तो सबसे पहला जो आधार है वो आधार है विस्तार पर। जब हम बात करते हैं विस्तार की तो पश्चिम हिमालय हम कहाँ से कहाँ तक लेते हैं, तो पश्चिम हिमालय हम सिंधु नदी से काली नदी तक लेते हैं, या फिर पंजाब हिमालय और कुमाऊं हिमालय को हमने क्या कह दिया, पश्चिम हिमालय। पूर्वी हिमालय हम किसे कहते हैं, जो तीस्ता से लेकर ब्रह्मपुत्र या दिहांग नदी तक देखने को मिलता है उसे हम पूर्वी हिमालय कह देते हैं, अर्थात नेपाल हिमालय और आसाम हिमालय पूर्वी हिमालय बनते हैं। तो पश्चिम हिमालय कौन-कौन बनते हैं, तो पंजाब हिमालय और कुमाऊं हिमालय। और पूर्वी हिमालय कौन-कौन से बनते हैं, तो नेपाल हिमालय और आसाम हिमालय। नदियों के भी आप नाम लिख सकते हैं, या फिर आप इन हिमालय के जो नाम हैं नेपाल, कुमाऊं, ये भी आप लिख सकते हैं। दोनों में नंबर आपको बराबर मिलेगा, इसमें कोई दिक्कत बात नहीं है। दोनों भी लिख देंगे तो और भी बेहतर होगा, ठीक है।
अब विस्तार तो हमने देख लिया, अब बात करते हैं चौड़ाई की। सिर्फ इस चौड़ाई वाले कंसेप्ट के आधार पर आप बाकी सारे चीज़ों को भी याद कर सकते हैं। आपको बाकी सारे अंतर को याद करने के लिए अगर ये चौड़ाई वाला कंसेप्ट क्लियर हो गया तो आप बाकी सारी चीज़ों को याद करने में बहुत मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी। कैसे देखते हैं। चौड़ाई जैसा कि मैंने आपको बताया आज के वीडियो में शुरुआत में ही कि पश्चिमी भाग हमें ज़्यादा चौड़ा दिखता है और पूर्वी भाग हमें कम चौड़ा दिखता है। कारण आप लोगों को पता है कि पहले टकराता है पश्चिमी भाग, पश्चिमी भाग पर भू आकृतियां दिखती हैं, तो इसलिए हमें पश्चिमी भाग अधिक चौड़ा दिखता है। अधिक चौड़ा दिखता है अर्थात उसकी जो अक्षांशीय स्थिति होगी सबसे अंतिम छोर हमें लगभग सैंतीस डिग्री उत्तर पर तक देखने को मिलेगा। लेकिन पूर्वी हिमालय अर्थात अगर आप नामचा बरवा की बात करें, अगर आप कंचनजंगा की बात करें, तो यह आपको छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस डिग्री तक ही इसका विस्तार देखने को मिलेगा। क्लियर है? अधिक चौड़ा अर्थात पश्चिमी भाग का जो विस्तार है, अक्षांशीय विस्तार है, वो काफी दूर तक होगा और जो आपका पूर्वी भाग होगा, पूर्वी हिमालय का जो अक्षांशीय विस्तार होगा वो अट्ठाईस डिग्री तक ही आपको देखने को मिलेगा। अब इससे होगा क्या, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर अक्षांशीय स्थिति ज़्यादा दूर है, सैंतीस डिग्री है, तो तुलनात्मक रूप से पूर्वी हिमालय से पश्चिमी हिमालय विषुवत रेखा से ज़्यादा दूर है। तो ज़्यादा दूर होने का मतलब क्या है कि जो सूर्य ताप ग्रहण करेगा पश्चिमी हिमालय वह कम करेगा, क्योंकि विषुवत रेखा से वो क्या है, दूर है। लेकिन पूर्वी भाग जो होगा वो सूर्य ताप अधिक ग्रहण करेगा तुलनात्मक रूप से पश्चिमी हिमालय से। तो इसलिए हमें तापमान जो पश्चिमी हिमालय पर देखने को मिलेगा वो कम देखने को मिलेगा, लेकिन अगर हम तापमान पूर्वी हिमालय पर देखने को जाएंगे तो हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि विषुवत रेखा वाली कंसेप्ट है। इस कंसेप्ट तक आप कैसे पहुंचे? ये कंसेप्ट तक आप पहुंचे चौड़ाई से, अक्षांशीय विस्तार से, और उसके बाद आप पहुंच गए तापमान से। क्लियर है? अब किसी क्षेत्र पर वर्षा कैसे निर्भर करती है, वर्षा कैसे होती है? तो वर्षा होने के लिए जो प्रमुख कारण है वो उस क्षेत्र का तापमान है। क्लियर है? तो तापमान और वायु दाब ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जो किसी भी क्षेत्र में वर्षण निर्धारित करते हैं, प्रेसिपिटेशन डिसाइड करते हैं। तो जब हमने देख लिया कि तापमान हमें पश्चिमी हिमालय पर कम देखने को मिलता है, तो जहां पर तापमान कम होगा वहां पर निम्न वायु दाब नहीं बनेगा, वहां पर उच्च वायु दाब बनेगा। इसके बारे में डिटेल में हम जलवायु में भी देखेंगे, लेकिन मैं इसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स अभी नहीं करना चाहता। ठीक है, तो जब हम पश्चिम हिमालय को देखते हैं तो पश्चिम हिमालय में हमें यह ज्ञात हो चुका है कि पश्चिम हिमालय पर तापमान कम है, और तापमान कम हो जाने की वजह से यहां पर वर्षा की मात्रा हमें कम ग्रहण होते हुए देखने को मिलेगी। तो वर्षा हमें कितनी देखने को मिलेगी? 100 सेंटीमीटर। लेकिन पूर्वी हिमालय पर हमें यही वर्षा की मात्रा 200 सेंटीमीटर तक देखने को मिलती है। आप सीधे तौर पर यह भी कह सकते हैं कि पूर्वी हिमालय जो है वो सीधे तौर पर पूरे भारत में अधिक वर्षा ग्रहण करने वाला क्षेत्र एक तौर पर देखा जा सकता है। क्लियर है?
तापमान तक पहुंच गए, चौड़ाई से अक्षांश तक पहुंचे, अक्षांश से तापमान पहुंचे, तापमान से वर्षा पहुंच गए। अब बात आती है कि जब किसी क्षेत्र पर वर्षा होती है तो वहां पर वनस्पति या फिर वेजिटेशन कैसी होगी, तो ज्यादा प्रफुल्लित होगी। एक वृक्ष है, मान लेते हैं एक वृक्ष है, वृक्ष को क्या चाहिए? फोटोसिंथेसिस के माध्यम से वो अपना खाना बनाता है, और फोटोसिंथेसिस के लिए क्या चाहिए? सूर्य का ताप और जल, एच टू ओ। अब जहां पर जल ज्यादा होगा, जहां पर सूर्य ताप ज्यादा होगा, जाहिर सी बात है कि वनस्पति भी वहीं पर ज्यादा विकसित होगी, ज्यादा वहां पर बड़े-बड़े वृक्ष दिखेंगे, हरे भरे वृक्ष दिखेंगे। और जहां पर तापमान कम होगा, जहां पर पानी कम होगा, वहां पर वृक्ष के लिए भोजन कम होने वाला है, तो वहां पर वृक्षों का जो विकास है आपको कम देखने को मिलेगा। इसीलिए पूर्वी हिमालय पर हमें सदाबहारी वृक्ष देखने को मिलते हैं, सदाबहारी वनस्पति देखने को मिलते हैं, सदैव में हरे भरे रहते हैं, कठोर होते हैं, ऊंचे होते हैं, घने होते हैं। लेकिन जब हम पूर्व पश्चिम हिमालय की बात करते हैं तब हमें यहाँ पर सदाबहारी वृक्ष नहीं देखने को मिलते, हमें कोणधारी वृक्ष देखने को मिलते हैं जिनका विकास कम वर्षा वाले क्षेत्र में होता है। क्लियर है? तो ये भी हम कहाँ से पहुंचे, धीरे धीरे एक दूसरे को कनेक्ट करते हुए पहुंच रहे हैं। आप कंसेप्ट समझ रहे होंगे, ऐसा मैं बिल्कुल उम्मीद करता हूं। ठीक है, यहां पर वनस्पति जब मैं कह रहा हूं तो सिर्फ क्या वृक्षों को वनस्पति के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है? नहीं, जीव जंतुओं को भी क्या किया जाता है, वनस्पति के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। तो अगर पूर्वी हिमालय पर घने वृक्ष हैं, तापमान अच्छा है, वर्षा अच्छा है, तो जीव जंतु कहां पर आपको ज्यादा विकसित होते हुए दिखेंगे? बेशक वो पूर्वी हिमालय में ही आपको ज्यादा विकसित होते हुए दिखेंगे। इसीलिए वहां पर जैव विविधता भी बहुत रिच है, वहां पर बायोडाइवर्सिटी बहुत रिच है वहां पर। और पूर्वी हिमालय हमारे एक हॉटस्पॉट के अंतर्गत भी आता है, जिसके बारे में आप पढ़ेंगे एनवायरनमेंट में, और आप पढ़ेंगे वनस्पति जब हम जलवायु के बाद पढ़ेंगे ज्योग्राफी में। क्लियर है? तो हमें जैव विविधता कहाँ ज्यादा देखने को मिलेगी? जैव विविधता हमको देखने को मिलेगी पूर्वी हिमालय पर, क्योंकि जैव विविधता को रिच करने के लिए जो महत्वपूर्ण कारक हैं वो हमें पूर्वी हिमालय पर ही देखने को मिल रहे हैं। यहीं पर अनुकूल परिस्थिति बन रही है। अब जहां पर वृक्ष ज्यादा होंगे, जीव जंतु ज्यादा होंगे, तो उनकी मृत्यु जब होगी तो जीवाश्म कहां पर मिलेंगे? तो जीवाश्म भी हमको कहां पर ज्यादा देखने को मिलेंगे? पूर्वी हिमालय पर। और जीवाश्म हमको देखने को मिलेंगे पश्चिम हिमालय पर भी, लेकिन बहुत कम मात्रा पर दिखेंगे, क्योंकि वहां पर ना घने वृक्ष हैं, ना घने वन है, ना वहां पर जैव विविधता ज्यादा है। क्लियर है? तो इस प्रकार से आपने इतने अंतर समझ लिए। अब बात करते हैं वृक्ष रेखा हिम रेखा की। वृक्ष रेखा क्या होती है? तो वृक्ष रेखा को समझने के लिए आप ये समझें कि एक कोई एक ऐसी रेखा, जब आप पर्वत में चढ़ रहे हैं तो कोई एक ऐसी रेखा जिसके ऊपर प्राकृतिक तौर पर वृक्ष अब नहीं उगेंगे। फिर से बता दूं, एक ऐसी रेखा बनाइए, एक बेंचमार्क बनाइए कि अब जब आप यहां से नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो इस रेखा तक आपको वृक्ष प्राकृतिक तौर पर उगते हुए दिखेंगे। लेकिन जब उस रेखा के ऊपर जाएंगे तो आपको प्राकृतिक तौर पर वृक्ष उगते हुए नहीं दिखेंगे। आप खेती किसानी करके उगा दें तो बात अलग है, ठीक है। तो वृक्ष रेखा को कैसे आप डिफाइन करेंगे कि वह रेखा जिसके ऊपर हमें वृक्ष प्राकृतिक तौर पर विकसित होते हुए नहीं दिखते, नेचुरली डेवलप होते हुए नहीं दिखते, उसे हम क्या कहते हैं? वृक्ष रेखा। तो अब वृक्ष रेखा आपको कहां पर ज्यादा ऊंचा, जहां पर आपको कम, तो अगर मेरे पास पूर्वी हिमालय की जानकारी है कि वहां पर तापमान ज्यादा है, वहां पर वर्षा ज्यादा हो रही है, वहां पर वनस्पतियों और वृक्ष के उगाही के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां बनी हुई है, तो काफी ऊंचाई तक मुझे वृक्ष रेखा बनती हुई दिखेगी, अर्थात बहुत ऊंचाई तक प्राकृतिक तौर पर वृक्ष अपने आप विकसित हो रहा होगा। तो वृक्ष रेखा मुझे कहां पर दिखेगा? अधिक ऊंचाई पर दिखेगा पूर्वी हिमालय पर, अर्थात काफी ऊपर तक वृक्ष उगते जाएंगे और बहुत ऊपर जब हो जाएंगे तब उसके ऊपर हमको प्राकृतिक नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन जब हम पश्चिम हिमालय की बात करते हैं तो कम ऊंचाई पर ही जब ऊपर चढ़ते जाएंगे तो वह रेखा बहुत जल्दी ही आपको मिल जाएगी जिसके ऊपर प्राकृतिक तौर पर वृक्ष नहीं उगते। और ऐसा इसलिए क्योंकि वहां पर वृक्षों के लिए अनुकूल परिस्थिति तुलनात्मक रूप से उतनी विकसित नहीं है जितनी पूर्वी हिमालय पर है। क्लियर है? तो यह हो गया वृक्ष रेखा का कंसेप्ट। अब बात करते हैं हिम रेखा की। हिम रेखा क्या होती है? तो हिम रेखा, फिर से इसे आप समझिए, कुछ एक रेखा है लेकिन वृक्ष रेखा से थोड़ा सा भिन्न है। हिम रेखा वह रेखा होगी जिसके ऊपर बर्फ कभी नहीं पिघलता, साल भर में कभी भी बर्फ नहीं पिघलेगा। ऐसी रेखा के बारे में आपसे जब बोला जाएगा तो आप उसे हिम रेखा समझेंगे। जब मैं किसी पर्वत पर ऊपर चढ़ रहा हूं तो मुझे एक ऐसी रेखा मिली जिसके ऊपर साल भर में ठंडी आए, गर्मी आए, बरसात आए, बर्फ कभी नहीं पिघलेगा, तो उस रेखा को मैं क्या कह दूंगा? हिम रेखा। अब हिम रेखा मुझे कहां पर ज्यादा नीचे तक दिखेगी? ज्यादा नीचे तक दिखी मतलब कि मैं अगर किसी एक पर्वत पर चढ़ रहा हूं तो बहुत जल्दी ही अगर मुझे हिम रेखा मिल गई, मतलब कि बहुत जल्दी ही मुझे वो रेखा मिल गई जिसके ऊपर हमेशा बर्फ रहेंगे। तो यह भी मुझे देखने को मिलेगा कहां पर? पूर्वी हिमालय पर, क्योंकि पूर्वी हिमालय पर क्या हो रहा है? वर्षा हो रही है। वर्षा हो रही है अर्थात वहां पर आर्द्र है, वहां पर ह्यूमस है। क्लियर है? ह्यूमिडिटी है। ह्यूमिडिटी हो जाने के कारण अर्थात वहां पर उसके पवनों के कणों के बीच में हमें जल के कण दिख रहे हैं। तो जहां पर जल के कण होंगे वो आगे चलकर कंडेंसेट होकर जम कर क्या बन जाएंगे? बर्फ बन जाएंगे। तो जहां पर मुझे ह्यूमिडिटी ज्यादा दिखती है वहां पर ज्यादा बर्फ बनता हुआ भी दिखेगा। अब ज्यादा ह्यूमिडिटी कब दिखेगा? जिस क्षेत्र पर तापमान है, हवा फैली हुई है और उनके मध्य क्या है? जल के कण हैं, मॉलिक्यूल्स हैं वाटर के, तो वो मुझे देखने को मिलेगा कहां पर? पूर्वी हिमालय पर। तो पूर्वी हिमालय में जब मैं चढ़ता जाऊंगा तो मुझे बहुत ही जल्दी ही वो रेखा मिल जाएगी जिसके ऊपर बर्फ नहीं पिघलता। लेकिन पश्चिम हिमालय पर क्या है? पश्चिम हिमालय ठंडा जरूर है, लेकिन वहां पर बर्फ पिघलने के लिए जो कण चाहिए, जल के कण चाहिए, जो ह्यूमिडिटी चाहिए, वो नहीं है, जिस कारण से मुझे वहां पर हिमरेखा काफी अधिक ऊंचाई तक देखने को मिलेगी।
लेकिन मुझे हिमानी की अगर बात करनी हो, ग्लेशियर्स की बात करनी हो, तो पश्चिम हिमालय पर ज़्यादा देखने को मिलेगा और पूर्वी हिमालय में कम देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से हमने पश्चिम हिमालय और पूर्वी हिमालय को समझा, उसके अंतर को समझा, और ये सारे जो अंतर हैं इनके कीवर्ड यहाँ पर लिखे हुए हैं। इनको आप बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से क्या करेंगे, अपने ए फोर साइज पेपर पर लिखेंगे, जिसे अंतिम में आप रिवाइज के लिए इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है? तो इस प्रकार से हमारा ये पश्चिम पूर्व हिमालय समाप्त हुआ। तो अगर हिमालय के वर्गीकरण पर हम बात करें तो हमने उत्तर पूर्वी पर्वतीय क्षेत्र के या उत्तर पर्वतीय क्षेत्र के उत्तर से दक्षिण विस्तार को तो देख लिया था, हिमालय को देखा था, बृहद हिमालय, लघु हिमालय, बाह्य हिमालय। फिर हमने ट्रांस हिमालय को देखकर भी सारी चीज़ को कवर कर लिया नॉर्थ टू साउथ में। हमने उत्तर पूर्वी पहाड़ी भी कवर कर ली और उसके बाद हमने पश्चिम से पूर्व का हिमालय का विस्तार भी समझ लिया। तो इस प्रकार से हिमालय का वर्गीकरण भी समाप्त होता है। धन्यवाद।